आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही मज़दार और असान तरिन पराथा रोल की रेस्पी शेयर करने लगी हूँ इजी अन कुईक सी रेस्पी है आप लोगों के जब दिल चाहे आप लोग चाहे वो इस रेसिपी को घर पर ट्राइ कर सकते हैं बच्चों के लंच वक्स आडियास के तरुपर यूस कह सकते हैं इसमें तो मैंने चटनी इसकी रेडी किया न स्पेशिल किसम की वह बहुत ही मज़दार और यूनीक सा फ्लेवर होता है आप लोग ज़रूर ट्राइ कीजिए बजार की निजबा बहुत बेतरी इन घर पर बन सकते हैं यहां पर बैंकि और यूज का Łै यूस कर रहे हो साथ ही मेनेस में आद़ चमचिन, गुटी विलाल मिश्ट आल दिया, आद़ चमच नमक डाल दिया है कर दो गए मैनेस में हल्दी पाउडर भी और अड़ किये हैं तो यह optional है आप skip कर सकते हैं इसकी जगाँ आप color add करते हैं इसमें जर्दा रंग और साथ ही मैंने इसमें एक टेबल स्पून सिर्का डाल दिया था और दो से तीन टेबल स्पून इसमें दही डाल दिये थे सिर्का अगर आपके पास नहीं है तो आप lemon juice का इस्तमाल भी कर सकते हैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से mix एरना है marinade होने के लिए रख देना है तक्रीबन 15-20 मिनट के लिए इसको cover करके अब यहां पर चिकन को रख दिया है marinate होने के लिए तो साथ ही हम आटा गून लेते हैं एक कप के ब्रावर मैंने इसमें घंदुम का आटा लिया है और एक कप के ब्रावर मैंने इसमें मैदा लिया है तो मैं फूल मैदे का इसमाल नहीं करी आप लोग चाहें अगर सिर्फ मैदे से बनाना चाहरे हैं तो आप दो कप मैदे का ले सकते हैं यहां पर आटे का इसमालना कीजिए अगर आटे का बनाना चाहरे हैं तो आप दो कप आटे का भी ले सकते हैं तो यहां पे एच्छे से मैंने चाहनता था, लिटान दीना था था, भी मिक्स दरिना है, और फिर कुछ चीज आहने इसमें मजीद गुनना इसको, इस तरह से soft नहीं गुननेगा और अच्छे से प्राठे नहीं बनेंगे इसके soft से तो देखें यहां पर मैने इसमें तेलं और नमक और शीनी डाल दीती, थोड़ा से मैंने इसमें क्या हैं नीम गरम पानी लियोको अफ़िवने गुंना मैं ने Spreading अश्चे से पहले हमने इन सारी चीज लेने हैं और फिर हमने लिए माम थे पानी एट करके इसमें आटे को गुनते जाने है एक दम से आपने सारा पानी नहीं एट करना अच्छे से आपने इसको गुनने है और गुनने के बाद जो है मैंने क्या किया था इसको रख देना है आपने तक्रीबान 20-25 मिनट के लिए अच्छे से आप ढाके इसको रखेंगे अच्छे से जो है हमने इसको सौक सा ढोग इसकी बिनानी है और कवर करके रख दिया था मैंने इसको 20-25 मिनट के लिए उपर आपने आपने आईल लगा देना है उनको एच्छे से मैंने ब्लेंडर में पीस लिया था यहां पे मैंने इस तरह से 3-4 cup दही ले लिया था और 3-4 डेबल स्पून इसमें मायनीज एड़ के दिया था और साथ ही पदीने और धिनी की चटनी रेड़ी कीती न अच्छे से मिक्स है तो यहां पे मज़दार सी चटनी रेड़ी हो जेगी तो यह स्पेशल किसम की मैंने फूजन चटनी मनाई है इसके रेष्प पर आपको किसी भी और चैनल पर नहीं मिलेगी तो आप लोग ज़ए वो ज़रूर इस चटनी को ट्राइ कीजएगा अब मैंने इसको पैन में डाल दिया है हमने वो इसको इतनी देर तक कूक कर लेना है कि चिकन की बोटियां जो अच्छे से गल्जए और इसका सारा पानी मोश्टर जो ज़रूर ड्राई हो ज़री हाँ पर देखिये चिकन अच्छे से डन हो चुका है बोटियां जो हैं वो इच्छे से गलगी थी अब हमने क्या करने हैं कि इस तरह से जो आठा मैंने गुंदा था थोड़ा सा इस पे जो है मार्वल पे हमने मैधा डस्ट के लिएने हैं और इसको जो है मैंने चार मुख्तली पिसों में डिवाइट कर लिया था चार पेड़े बना लेने हैं हमने इसके अगर आप छोटे सा इसके पेड़े बनाना चाह रहे हैं तो आप जो है वह इसमें पांच पेड़े भी इसमें से निकाल सेते हैं आप लोगों के अपनी च्वाइस के पर है अब यहां पर हमने क्या करना है कि इसको अच्छे से मैदा डेस्ट करके अच्छे से बेल लेना है और उसके बाद मैंने क्या किया था कि बेलने के बाद आपने इस पर आइल लेना है या पिर आपने देसीगी का इस्तमाल करना है आप लोगों की अपनी इसके पर है और इसके बाद हमने इसको बीच में से cut करके ना है इस तरह से बल वाला जो है वो प्राठा इसका ready कर लेना है तो यह देखिए थोड़ा सा मैंने इसके पर मैदा dust कर दिया था और इसको हमने इस तरह से roll करते जाना है simply जिस तरह से हम घर में भी जो है इस तरह से आम प्राठे ready करते हैं इसको उपर से लेके आपने इस तरह से fold कर दिना है अच्छे से press करते जाना है अंदर की तरफ और आपने जो है दुबारा इसको बेल लेने है one by one इस तरह से हमने ready करते जाना है सारे प्राठे तो देखिए हाँ पर मैंने तवे पर डाल दिया था हलका सा एक तरफ से जो है इस तरह से बबल जाजेंगे अच्छा सीख जाएगा तो oil डाल दिया था या देसी की आप जो भी इसमें डालना चाहें और आपने जो है इसको बहुत जाएदा जो है इस तरह से सेखना नहीं है होगा क्या कि यह बहुत जाएदा साफ्त होना शुरू हो जाएगा तो आपने इसको soft ही रखना है तो तेल डालने के बाद दोनों तरफ से इच्छे से मैंने इसको जो है वो fry कर लिया था और उसके बाद जो है हमने क्या करना है कि इसके अपर जो चटनी रेडी की थी न हमने special किसम की वो डाल देनी है और एक तरफ जो चिकन हमने जो है बनाई थी वो अपर रख देनी है इ यहां पर जो है हमने प्यास को रिंग की शेकल में कटिंग कर लिया था थोड़ी देर के लिए पानी में नमक डालकर डिप कर दिया था इच्छे से वाश किया था प्यास को तो इसका तीखा पन जो हो खताम हो जाता है इस तान से उपर जो है प्यास के लेच्छे रख देने हमने हमने और इसके पपर चटनी थोड़ी और हमने इस तौड़ी सीasten डाल देनी है और इसको जोई है रोल कर लेने है तो मै मैंने यहां पर टोटली मैदे के इस्तमाल नहीं किया तो इस MOMें थोड़ा आप लोग जो इस रेसिपी को जुरूर ट्राइ कीजेगा आप लोगों के लिए कोशिश करती हूँ रेसिपी इसको जितना आसान और सिंपल बना सकूँ और बजट प्रेंडली भी हो आप लोग तागे इसको घर पर ट्राइ कर सकें उमीद करती हूँ कि आपको आज की प्राटरोल के रेसिपी पसंद आएगी रेसिपी पसंद आईए लाइक को शेयर करना बनता है सासा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए जल्दी मिलूंगी नई मज़दार रेसिपी के साथ अल्ला हाफीस